Good morning everyone. A very good morning to all of you bachcho. So we are back on Kreatryx YouTube channel with Lakshya Batch 2.0 Analog Electronics. और यार इस सेशन से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया चैप्टर। मैं ये कहूँगा आप लोगों का most awaited chapter, that is operational amplifier, जिसको कि हम शॉर्ट में कहते हैं op-amp. ठीक है, तो आज इस सेशन के अंदर हम लोग op-amp स्टार्ट करने जा रहे हैं और आप लोग रेडी हो जाओ एक मस्त शानदार जानदार जबरदस्त सेशन के लिए। तो इस सेशन के अंदर मैं op-amp का सिर्फ बेसिक कवर करने वाला हूं, ठीक है, एकदम बेसिक बेसिक चीजें हम लोग देखेंगे। Op-amp के अंदर क्या होता है, कैसे होता है, op-amp का इंटरनल सर्किट क्या होता है, ये सारी बातें हम लोग देखने वाले हैं। बट इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, फटाफट एक बार अपनी अटेंडेंस मार्क कर दीजिए भाई लाइक दबा के, और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इस सेशन को शेयर कर दीजिए, सबको बता दीजिए that Ankit sir is now live, so that everybody everybody can join in this session live. चलो भाई फटाफट से शेयर कर दीजिए। चलिए, और देखो आप लोगों के लिए एक बच्चों गुड न्यूज है, दिवाली गिव अवे है हमारा। दिवाली गिव अवे क्या है हमारा, आप लोगों को मिल रहा है बेटा 25% ऑफ ऑन Unacademy सब्सक्रिप्शन। ये बेटा सिर्फ फर्स्ट 300 Subscribers के लिए है और इसके लिए ये कोड है, ये कोड आप लोग नोट कर लीजिए, D L L Q N I R P. ये कोड है आपका जिससे कि आपको फर्स्ट 300 Subscribers को Unacademy सब्सक्रिप्शन पे मिल रहा है 25% का डिस्काउंट, लेकिन ये सिर्फ 24 तक वैलिड है, यानी परसों तक। ठीक है, चलो फिर इसी बात पे हम लोग अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का सेशन जो हम स्टार्ट कर रहे हैं बेटा, op-amp पे डायरेक्टली ना जंप करके मैं पहले एक ब्रीफ डिस्कशन करूंगा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एम्पलीफायर्स पे, किस किस तरह के एम्पलीफायर्स होते हैं, कौन कौन से amplifier आप लोगों को स्टडी करने होते हैं, फिर हम लोग चलेंगे op-amp पे। तो बेसिकली देखो यार, चार तरह के amplifier हम लोग पढ़ते हैं। एक होता है वोल्टेज amplifier, जहां पे कि इनपुट में भी वोल्टेज लगाते हैं, आउटपुट में भी वोल्टेज मिलता है। एक होता है करंट amplifier, जहां आप इनपुट में भी करंट लगाते हैं, आउटपुट में भी करंट मिलता है। तीसरा होता है ट्रांस रेजिस्टेंस amplifier, जहां इनपुट में करंट होता है, आउटपुट में वोल्टेज। और चौथा होता है ट्रांस कंडक्टेंस amplifier, जहां इनपुट में लगती है वोल्टेज और आउटपुट में मिलता है करंट। ठीक है, तो depending upon the input and the output quantities आप लोग डिफाइन करते हैं चार तरीके के amplifier, voltage, current, trans resistance and trans conductance. ठीक है, तो पहले हम लोग इस पे चर्चा करेंगे, इनके इनपुट और आउटपुट रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे, and then we will move on to op-amp. ठीक है, और दूसरी बात बच्चों मैं आपको एक चीज और बता दूं कि आप लोग के जो भी पीछे के वीडियोस हैं और ये जो op-amp वाला पार्ट है आप लोगों का, ये आपका कल से प्राइवेट हो जाएगा, ठीक है। अब से फिर हम 24 आवर्स पॉलिसी रखेंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि हम लोग ने काफ़ी लीनियंटली लिया है कि वीडियोस को प्राइवेट नहीं कर रहे हैं, तो अटेंडेंस काफ़ी लो हो गई है। तो कल से फिर ये 24 आवर्स वाला रूल रहेगा। तो ये जो सेशन मैं आज ले रहा हूँ ये कल के सेशन के बाद प्राइवेट हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए आप लोगों को अटेंड करना है तो विद इन 24 आवर्स आपको अटेंड करना होगा। मैं बीच में थोड़ा सा लीनियंट हो गया था, चलो कुछ बच्चे पीछे चल रहे हैं उनको कर लेने देते हैं, बट इस चक्कर में बहुत सारे बच्चों की कंसिस्टेंसी ब्रेक हो गई है। अब वापस से 24 आवर्स वाला रूल रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, वोल्टेज amplifier का ये सर्किट होता है, इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं वोल्टेज कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स, यानी जहां पे इनपुट पे वोल्टेज लगा के हम आउटपुट पे वोल्टेज पैदा कर रहे हैं, या इनपुट वोल्टेज के माध्यम से एक और वोल्टेज सोर्स हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब यहां पे आप देखिए, अगर मैं वी इन की बात करूं, देखो यहां पे ये क्या है, मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। यहां पे क्या होता है ना बेटा, इतना सर्किट आपका amplifier का है, इतना सर्किट, ये वाला जो पार्ट है ना ये amplifier है। बाकी बाहर क्या है आपका, एक सोर्स है और एक आपका लोड है। आपका बाहर में एक सोर्स है और एक आपका लोड है, ठीक है। अब यहां पे देखिएगा, अगर आप इनपुट वोल्टेज निकालेंगे तो ये क्या होगा, input voltage it will be VS, ठीक है, into R in divided by R S plus R in. ऐसे ही मेरे बच्चों अगर आप आउटपुट वोल्टेज निकालोगे तो क्या होगा, A V V in into R L by R naught plus R L, ये आएगा भाई, ठीक है, ये आएगा। अब बात यह आती है कि मुझे आउटपुट पे ना मैक्सिमम वोल्टेज चाहिए। मैं क्या चाहता हूं, एक वोल्टेज amplifier में maximum voltage should reach the output. अगर आप ये चाहते हो ना मैक्सिमम वोल्टेज आउटपुट पे पहुंचे, तो आप ये कहेंगे कि R naught must tend to zero, क्योंकि अगर are not zero होगा तो ये A V into V in हो जाएगा। लेकिन सोर्स का पूरा वोल्टेज वी इन पे भी तो नहीं जा रहा ना, सोर्स का वोल्टेज भी डिवाइड होके वी इन पे जा रहा है। अगर आप आउटपुट पे मैक्सिमम वोल्टेज चाहते हो तो आपको एक और कंडीशन ये लेनी पड़ेगी कि सोर्स का सारा का सारा वोल्टेज बेटा, सारा का सारा वोल्टेज वी इन पे पहुंचे, और सोर्स का सारा वोल्टेज वी इन पे पहुंचे, इसके लिए आपको ये कहना होगा R in must tend to infinity.
क्योंकि अगर यहाँ पे R in tend to infinity रखोगे तो V in will become equal to V S. नहीं तो ऐसे सोच लो मॉसफेट की तरह, अगर ये इनपुट रेजिस्टेंस ओपन हो गया, कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, तो आर एस के अक्रॉस कोई ड्रॉप नहीं आएगा, तो पूरा का पूरा सप्लाई वोल्टेज आ जाएगा वी इन पे, पूरा का पूरा सप्लाई वोल्टेज आ जाएगा वी इन पे। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई? मुझे बताइए ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? तो यहाँ पे आप वोल्टेज amplifier में क्या चाहते हैं? That input resistance must tend to infinity and the output resistance must tend to zero. ठीक है sir, can't we take R S tends to zero? Jayesh देखो, सोर्स और लोड ये दो चीजें मेरे कंट्रोल में नहीं है। जब मैं amplifier डिजाइन कर रहा हूं तो amplifier के पैरामीटर्स मेरे कंट्रोल में है, amplifier के अंदर जो मैं रेजिस्टेंसेस लगा रहा हूं ये मैं डिसाइड करूंगा, लेकिन सोर्स के साथ या सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है या लोड का रेजिस्टेंस कितना है, that we can not decide when we are designing an amplifier. आप एक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर की तरह सोचो ना बेटा, आप तो amplifier की एक integrated circuit बना के दे रहे हो, उसके बाद एक सोर्स और लोड लगाना ये तो कंज्यूमर का काम है, ये हमारा काम तो है नहीं। समझ में आया? तो वोल्टेज amplifier को आप और क्या बोलते हो बेटा? नेटवर्क्स के अंदर इस डिपेंडेंट सोर्स को बोला जाता है वोल्टेज कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स। समझ गए? नेटवर्क में जो आप डिपेंडेंट सोर्स पढ़ते हो तब आप वहाँ पे उनके फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं पढ़ते हो, ऑब्वियसली वहाँ पे आप मैथमेटिकली चीजें पढ़ लेते हो, बट ये उसका फिजिकल एप्लीकेशन है that voltage amplifier is actually a voltage controlled voltage source. अगला होता है बेटा करंट amplifier. करंट amplifier के अंदर इतना पार्ट आपका amplifier होता है, ठीक है, इसके आगे पीछे वाला जो पार्ट है ना वो सोर्स और लोड है। इसका ना बेस्ट एग्जांपल है बीजेटी का, जो आप आरई मॉडल देखते हो, बीजेटी के आरई मॉडल में आप क्या लगाते हो? बीटा आईबी लगाते हो ना, यानी उसका इनपुट करंट होता है आईबी और उसका आउटपुट करंट होता है बीटा आईबी, यानी वहाँ पे output current depends on the input current, that is a current controlled current source. क्या है वो? एक करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स। अब देखो यहाँ पे लोड के नाम पे तो मैंने एक रेजिस्टेंस ही लगाया भाई आरएल, करेक्ट। लोड के नाम पे मैंने एक रेजिस्टेंस लगाया है आरएल, बट अगर आप इनपुट साइड पे देखोगे तो एक करंट सोर्स लगा है, और ध्यान से देखो तो करंट सोर्स के पैरेलल में एक रेजिस्टेंस होता है दैट इज आरएस। क्योंकि अगर एक प्रैक्टिकल करंट सोर्स की बात करें, it contains a resistance in parallel to the current source. जैसे वोल्टेज सोर्स के सीरीज में रेजिस्टेंस होता है, ऐसे ही बेटा करंट सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस होता है। हाँ, डायरेक्शन उल्टा होता है, बस मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं जगन्नाथ कि आपका जो बीटा आईबी वाला मॉडल है that also represent BJT as a current controlled current source. अब यहां पे देखिएगा, आपको अगर आई इन निकालना है तो आप करंट डिवीजन लगाएंगे। I in is I S into R S by R S plus R I या आर इन ऐसा बोल दो, and load current is A I I in into R out by R out plus R L. Again बेटा देखो, मेरा मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि लोड को मैक्सिमम करंट मिले। जब ये करंट amplifier है, इसे करंट आउटपुट में देना है, तो load should receive the maximum current. और अगर लोड को मैक्सिमम करंट रिसीव करना है भाई, तो यहां पे R naught must tend to infinity. अगर ये सोचो ये आर नॉट वाला रेजिस्टेंस ओपन हो गया तो ये करंट सोर्स का सारा करंट आरएल में आ जाएगा, करंट सोर्स का सारा करंट आरएल को आ जाएगा। लेकिन आई इन जो है वो सप्लाई करंट के बराबर नहीं है, वो भी करंट डिवीजन से आ रहा है, यानी input current is not the same as source current, it is also getting divided among R S and R in. यहां भी करंट डिवाइड हो रहा है। तो अगर आप ये चाहते हो ना सोर्स का सारा करंट आर आई में जाए, आप क्या चाहते हो, सोर्स का सारा करंट आर आई में जाए, तो आपको आर आई या आर इन को करना पड़ेगा टेंडिंग टू जीरो। आप ऐसा सोचो, अगर ये रेजिस्टेंस आपने शॉर्ट कर दिया तो ये सोर्स का सारा करंट शॉर्ट सर्किट से गुजरेगा, यानी I in will become equal to I S, I in will become equal to I S. ठीक है, तो R in tending to zero and R naught tending to infinity. Clear हुआ? तो इसकी जो रिक्वायरमेंट है बेटा that is exactly opposite of the voltage amplifier. इसीलिए पता है अलग-अलग amplifier को अलग-अलग टाइप का इनपुट और आउटपुट रेजिस्टेंस चाहिए होता है। किसी भी दो को ना सेम चीज नहीं चाहिए, किसी भी दो को सेम चीज नहीं चाहिए। डिपेंडिंग अपॉन आप किस टाइप का amplifier बना रहे हो उसी according input output resistance decide होगा।
मंथन भाई अभी थोड़ी देर पहले क्या डाउट आंसर किया था मैंने, बताओ। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले एक बच्चे का डाउट आया था, मैं बता भी देता हूं किसका डाउट आया था, यही कि सोर्स रेजिस्टेंस को क्यों नहीं वेरी कर सकते। ठीक है, लेट जुड़े हो क्या? क्यों भाई मंथन, लेट आए हो क्या क्लास में? चलो आगे बढ़े। ट्रांसकंडक्टेंस amplifier, बेटा देखो ट्रांसकंडक्टेंस amplifier की अगर बात करें तो यहां पे इनपुट पे तो वोल्टेज सोर्स होता है, लेकिन आउटपुट पे होता है करंट सोर्स। यहां पे ना ऐसे लिख देते G M into V in. अब यहां पे क्या होता है, और भाई क्लास में टाइम से आया करो, ये लेट वेट वाला चक्कर नहीं चलेगा। अब ये देखिए यहां पे अगेन बेटा आप क्या चाहते हैं, देखो सबसे पहले तो ये देखना, ये बीच वाला जो बॉक्स के अंदर सर्किट है that is the amplifier. Transconductance का मतलब होता है it is a voltage controlled current source, यानी आउटपुट पे तो करंट मिल रहा है लेकिन उस करंट को कंट्रोल कौन कर रहा है, उस करंट को कंट्रोल कर रही है वोल्टेज। तो voltage controlled current source, voltage controlled current source, ठीक है, ये होगा। अब यहां पे इनपुट पे आपने एक वोल्टेज सोर्स दिखाया, इनपुट पे आपने एक वोल्टेज सोर्स दिखाया और आउटपुट पे आपने एक करंट सोर्स दिखाया। आपका ऑब्जेक्टिव ये है बेटा कि लोड में मैक्सिमम करंट जाना चाहिए, तो IL is equal to GM V in into R naught by R naught plus R L. अब ये वी इन कितना है, इनपुट साइड पे आप वोल्टेज डिवीजन लगाइए, V S into R in by R S plus R N. अब अगेन आप चाहते हो बेटा लोड को मैक्सिमम करंट मिले, अगर लोड को मैक्सिमम करंट देना चाहते हो तो are not को इंफिनिटी कर दो ताकि सारा का सारा करंट लोड में जाने लगे। Are not को आप इंफिनिटी कर दो ताकि सारा का सारा करंट लोड में जाने लगे।
ठीक है। और अगर आप चाहते हो सप्लाई की सारी वोल्टेज इनपुट पे आ जाए तो आप इनपुट रेजिस्टेंस को इनफाइनाइट कर दें, क्योंकि जब ये रेजिस्टेंस ओपन होगा, आई इन आपका जीरो होगा, तो आरएस में कोई ड्रॉप नहीं आएगा, यानी पूरा का पूरा वीएस हो जाएगा वी इन अगर हम कर दें R in tending to infinity. यानी यहां पे दोनों ही रेजिस्टेंस हमें इनफाइनाइट चाहिए, यहां पे हमें दोनों ही रेजिस्टेंस इनफाइनाइट चाहिए। बात समझ में आ रही है? बात क्लियर हो गई इतनी? तो बेटा ये जो आपका इसका जो एग्जाम्पल है ना, चाहे आप मॉसफेट देख लो, चाहे आप जेफेट देख लो, इवन के बीजेटी में भी जो हाइब्रिड पाई मॉडल है that represents BJT as a voltage controlled current source. ठीक है, वोल्टेज कंट्रोल्ड करंट सोर्स। चौथा होता है ट्रांस रेजिस्टेंस amplifier. तो ट्रांस रेजिस्टेंस amplifier में देखो क्या होता है कि यहां पे आपके पास इनपुट में एक करंट सोर्स होता है और आउटपुट में आपको मिलती है वोल्टेज। क्या मिलती है? वोल्टेज। तो इसीलिए बोलते हैं करंट कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स। ठीक है, करंट कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स। तो अगर आप देखोगे ना इसका गेन, गेन होगा वोल्टेज बाय करंट, जिसकी यूनिट होगी ओम्स में। करंट कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स का आउटपुट वोल्टेज है, इनपुट करंट है, तो गेन होगा वोल्टेज बाय करंट जिसकी यूनिट होगी ओम्स, इसीलिए ट्रांस रेजिस्टेंस। पिछले वाले में ना आउटपुट में करंट था, इनपुट में वोल्टेज था, तो गेन क्या होता? करंट बाय वोल्टेज, जिसकी यूनिट होती मो या फिर सीमेंस, इसीलिए trans conductance, current upon voltage, यहां वोल्टेज अपॉन करंट। ठीक है, अब यहां पे आप देखेंगे बेटा वी नॉट क्या होगा आपका, ये गेन है जो कि आर से आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, into R L by R naught plus R L. फिर इनपुट साइड का जो करंट है, करंट डिवीजन से निकालोगे I S into R S over R S plus R in. अब देखो अगेन मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब लोड पे वोल्टेज जानी है तो लोड को मैक्सिमम वोल्टेज मिलना चाहिए। Load must get the maximum possible voltage. अगर लोड को मैक्सिमम पॉसिबल वोल्टेज चाहिए तो R naught must tend to zero, यानी बीच में कोई ड्रॉप ही ना आए, सारा का सारा वोल्टेज लोड पे आ जाए।
और अगर आप चाहते हो इनपुट करंट सप्लाई के बराबर बने, इनपुट करंट सप्लाई के बराबर बने, तो आप आर इन को भी टेंडिंग टू जीरो कीजिए, क्योंकि अगर इनपुट रेजिस्टेंस शॉर्ट सर्किट हुआ, अगर इनपुट रेजिस्टेंस शॉर्ट सर्किट हुआ तो सप्लाई का सारा करंट, सप्लाई का सारा करंट इनपुट रेजिस्टेंस से जाएगा। बात क्लियर हो गई? तो यहां पे आपको दोनों ही रेजिस्टेंस लो चाहिए, यहां पे आपको दोनों ही रेजिस्टेंस लो चाहिए। ये क्लियर हुए भाई चारों तरह के amplifier. अब जैनुल पूछ रहे हैं सर वोल्टेज amplifier में करंट पे क्या होगा, करंट amplifier में वोल्टेज। बेटा ये तो निकाल सकते हो ना, करंट amplifier का अगर वोल्टेज निकालना है तो करंट इनटू रेजिस्टेंस, और वोल्टेज amplifier का करंट निकालना है तो वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस। ठीक है, वोल्टेज amplifier का मेजर ऑब्जेक्टिव होता है कि आउटपुट पे वोल्टेज मैक्सिमाइज करना, और करंट का ऑब्जेक्टिव होता है करंट को मैक्सिमाइज करना। ठीक है जी। अब देखो यहां पे मैंने समराइज कर दिया है आपकी रिक्वायरमेंट क्या होती है। एक वोल्टेज amplifier में high input resistance, low output, current amplifier में low input high output, trans conductance में दोनों हाई होने चाहिए और ट्रांस रेजिस्टेंस में दोनों लो होने चाहिए। तो ये चार तरह के आपके एम्पलीफायर्स हैं, इनका जो यूज है कहां कहां पे देख सकते हो। एक तो बेटा देखो आपका आ जाएगा डिपेंडेंट सोर्सेस के अंदर, ठीक है, डिपेंडेंट सोर्सेस के अंदर, और दूसरा इसका एप्लीकेशन जब मैं फीडबैक amplifier पढ़ाऊंगा ना तब भी मैं आपको बताऊंगा अलग अलग तरह के फीडबैक टोपोलॉजीज होते हैं, तो उसके अंदर भी डिफरेंट टाइप के amplifier होते हैं। मतलब कि वोल्टेज amplifier में एक टाइप ऑफ फीडबैक होता है, करंट amplifier के लिए एक अलग टाइप का फीडबैक है, तो हर amplifier से एसोसिएटेड एक टाइप का फीडबैक होता है, यानी चार amplifier तो चार कैटेगरीज होती हैं फीडबैक की भी। वो चीज लेकिन फीडबैक amplifier में करेंगे। जब op-amp में मैं फिल्टर तक आपको पूरा करा दूंगा ना तब मैं आपको फीडबैक amplifier कराऊंगा। और इस कोर्स के अंदर फिल्टर्स में भी हम लोग जो लेटेस्ट GATE का सिलेबस है ना उसके हिसाब से चलेंगे, बटरवर्थ फिल्टर भी करेंगे और इसके अलावा हम लोग सैलन की फिल्टर भी करेंगे। ठीक है, लेटेस्ट के हिसाब से होगा। सौरभ कह रहे हैं सर ये आर इन आर आउट का कंडीशन आपस में डुअल होगा या अपोजिट होगा, ऐसा तो कोई रूल नहीं है बेटा, यहां पे दोनों हाई है यहां पे दोनों लो है, तो ऐसे आर इन को देख के आर आउट की कंडीशन आप नहीं बता सकते। बेसिकली हाई लो के हिसाब से चार कॉम्बिनेशन बनते हैं और उसी अनुसार चार तरह के amplifier हैं। ठीक है, अगर आपको amplifier का मतलब पता है, जैसे ट्रांस कंडक्टेंस से, तो आपको पता है आउटपुट पे करंट सोर्स होगा और इनपुट पे वोल्टेज सोर्स होगा, तो आप कंडीशन डिराइव भी कर सकते हो। एज सच नहीं है कि आपको हमेशा याद ही होना चाहिए। सर्किट बना लो, आपको क्लियर मिल जाएगी कंडीशन। चलो अब op-amp पे चलते हैं। Op-amp क्या होता है? सबसे पहले बेटा op-amp होता है operational amplifier. इसको operational amplifier क्यों कहते हैं? क्योंकि एक ऐसा amplifier होता है मेरे बच्चों जिससे बहुत सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस आप लोग परफॉर्म कर सकते हैं। इस amplifier के अंदर जो इनपुट होता है ना, that is, that is differential input, यानी दो वैल्यूज का डिफरेंस लिया जाता है। जैसे बीजेटी में मैंने डिफरेंशियल amplifier पढ़ाया था। एंड सिंगल एंडेड आउटपुट, यानी आउटपुट एक ही टर्मिनल से लेते हैं। तो जिन बच्चों ने मेरे साथ डिफरेंशियल amplifier किया है ना, वो इस बात का मतलब समझ रहे होंगे डिफरेंशियल इनपुट और single ended output. Differential amplifier में क्या था, दो बीजेटीज थे जिनके बेस टर्मिनल पे हम इनपुट दे रहे थे, करेक्ट। तो यहां पे डिफरेंशियल इनपुट का मतलब है जो इनपुट लगाया जाएगा दोनों के बेस टर्मिनल के बीच में लगाया जाएगा, लेकिन जो आउटपुट लिया जाएगा वो एक के कलेक्टर से लिया जाएगा, दोनों के कलेक्टर से नहीं, इसीलिए सिंगल एंडेड आउटपुट। अगर दोनों के कलेक्टर से लेते हैं तो क्या बोलते हैं, डबल एंडेड आउटपुट। अगर किसी एक के कलेक्टर से आउटपुट लेते हैं तो that is the single ended output. अब इसे operational amplifier हम लोग क्यों बोलते हैं? Can be used, can be used, मजेदार बात इसकी यही है सबसे ज्यादा। जैसे अभी तक तो आप सिर्फ गेन की बात करते थे ना, यहां गेन से बहुत आगे की बातें होती हैं। तो can be used to perform mathematical operations, mathematical operations such as, क्या क्या हो सकता है, एडर, सब्ट्रैक्टर, मल्टीप्लायर, ठीक है, लॉग, एंटी लॉग, काफी सारी चीजें हो सकती हैं, इवन डिवीजन भी हो सकता है। तो ये सारे मैथमेटिकल ऑपरेशन आप कर सकते हो इस amplifier से, इसीलिए इसको बोलते हैं इस, हाँ, इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, ऐसे लिख देता हूं, तो ये सारे mathematical ऑपरेशन इस amplifier से हो सकते हैं, that is why operational amplifier. और इसमें सबसे अच्छी बात क्या होती है बेटा, देखो इसका गेन जो होता है ना बहुत ज्यादा हाई होता है, लेकिन मजेदार बात यह होती है जब इसके अंदर हम लोग नेगेटिव फीडबैक अप्लाई करते हैं, then we can control the gain of the amplifier using external resistances. तो जब आप नेगेटिव फीडबैक अप्लाई कर देते हो तो जो भी रेजिस्टेंसेस की मदद से आपने नेगेटिव फीडबैक बनाया है, आप उनकी वैल्यूज को मॉडिफाई करके इसके गेन को मॉडिफाई कर सकते हो। अदरवाइज ये जो amplifier है इसका बाय डिफॉल्ट गेन बहुत ज्यादा हाई होता है, 10 की पावर 5, 10 की पावर 6, इस रेंज के अंदर इसका गेन देखा जाता है। ठीक है, तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, using negative feedback, using negative feedback gain can be controlled, gain can be controlled by controlling external resistances. जो भी रेजिस्टेंस आपने फीडबैक के अंदर यूज किए हैं। ठीक है, अब देखो बाय डिफॉल्ट अगर op-amp की हम बात करें ना, op-amp का गेन बहुत हाई होता है, इसीलिए बेटा ये V naught versus V in जब वोल्टेज ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनाते हैं ना, तो यहां पे जो ये linear रीजन है, जो स्लोप है, यहां पे जो स्लोप है ये बहुत हाई होता है, जिस कारण से आउटपुट हो जाता है तुरंत सैचुरेट, तुरंत सैचुरेट कर जाता है। सर सैचुरेट का क्या मतलब है? देखो आप जब भी कोई amplifier बनाते हो आप बायसिंग वोल्टेज देते हो ना, जैसे बीजेटी के अंदर वीसीसी और जीरो देते थे, या डुअल सप्लाई भी करते थे तो वीसीसी और माइनस वीईई देते थे, ऐसे ही, अ, मॉसफेट के अंदर वीडीडी देते थे। तो बेटा वो मैक्सिमम आउटपुट होता है किसी भी amplifier का, जो उसकी सप्लाई वोल्टेज होती है उससे ज्यादा आउटपुट नहीं जा सकता। आप बीजेटी की टर्म्स में ही सोच लो, कलेक्टर का वोल्टेज वीसीसी से ऊपर नहीं जा सकता किसी भी सूरत में। तो कोई भी amplifier का आउटपुट कभी भी बायसिंग वोल्टेज या सप्लाई वोल्टेज से ज्यादा नहीं हो सकता। तो ये जो amplifier है इसमें बहुत हाई स्लोप है और ये सैचुरेट कहां कर रहा है, at the value of the supply voltage, जिसको आपने कह दिया वीसैट।
समझ में आई मेरी बात? आउटपुट ऑफ एनी amplifier, चाहे आप बीजेटी का एग्जांपल लेके सोच लो ना, लॉजिकल है भाई। अगर बीजेटी में भी आप कट ऑफ रीजन में लेते हो ना, तब जाके आपको वीसीसी मिलता है, सप्लाई वोल्टेज। सप्लाई समझ रहे हो ना, डीसी वाली वोल्टेज कह रहा हूं, इनपुट AC नहीं, डीसी वाली वोल्टेज, उसको कभी एक्सीड नहीं कर सकता। तो यहां वीसैट और माइनस वीसैट क्यों है? क्योंकि मैंने ये माना है अगर आप कलेक्टर पे लगा रहे हो प्लस टेन वोल्ट का सप्लाई, तो आप एमीटर पे लगा रहे होगे माइनस टेन वोल्ट का सप्लाई, यानी ये डुअल सप्लाई बायसिंग की मैं बात कर रहा हूं। ये बात समझ में आ रही है? अगर वीसीसी और जीरो लेते ना, तो यहां पे सैचुरेशन लेवल होता वीसीसी और इधर सैचुरेशन लेवल होता जीरो। तो आपको दोनों सप्लाई देखनी है। अगर आप डुअल सप्लाई लगाए हो प्लस टेन माइनस टेन, तो एक सैचुरेशन लेवल टेन पे होगा, एक माइनस टेन पे होगा। अगर आप टेन और जीरो लगाए हो तो एक टेन पे होगा और एक इधर जीरो पे होगा। बात क्लियर हो गई? बताओ मुझे, बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? जल्दी से बताओ। अब एक चीज सोचना मेरे भाई, अगर ये टेन वोल्ट है, ध्यान से सुनना, अगर ये टेन वोल्ट पे सैचुरेट कर रहा है और इसका स्लोप है टेन की पावर फाइव, तो आप ये बताइए एक्स वाला पॉइंट बहुत छोटा होगा या नहीं होगा? एक्स वाला पॉइंट होगा टेन अपॉन टेन की पावर फाइव, यानी पॉइंट वन मिली वोल्ट। अगर ये वाई एक्सिस की वैल्यू टेन है और स्लोप है टेन की पावर फाइव, तो एक्स एक्सिस पे वैल्यू क्या मिलेगी? टेन की पावर माइनस फोर, यानी पॉइंट वन मिली वोल्ट। तो एक op-amp के साथ एक ड्रॉबैक क्या जुड़ा है कि बहुत छोटे रेंज ऑफ इनपुट्स को ये एम्पलीफाई कर सकता है। अगर आपने इनपुट की वैल्यू थोड़ी भी बढ़ा दी तो बेटा ये सैचुरेट कर जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो देखो मैं पहले ना आपको एक बीजेटी का एग्जांपल लेके ही समझा देता हूं। देखो अगर आप एक बीजेटी amplifier बना रहे होते, ठीक है, देखो मैं तुमसे क्या बोल रहा हूं कि अगर ये ट्रांजिस्टर को आप कट ऑफ में भी लेते हो तो आप बोलोगे आईसी और आईई इक्वल टू जीरो। ठीक है, जिन बच्चों को नहीं समझ आया वो लोग अभी ध्यान से देखें। तो मैं कहता हूं उस सिचुएशन में, या फिर ऐसा सोचो, उस सिचुएशन में अगर मैं कलेक्टर पे वोल्टेज देखूं तो कितना आएगा? अगर कलेक्टर का वोल्टेज देखा जाए that is VCC. ठीक है, अगर ये कट ऑफ में नहीं होता तो आईसी आपका फ्लो करता, वोल्टेज आपका वीसीसी से कम आ जाता, वोल्टेज आपका वीसीसी से कम आ जाता। ठीक है, if transistor, if transistor was operational या was on, IC would not be zero, तो VC will be less than VCC. Therefore, output voltage of amplifier cannot exceed supply voltage. Zainul बेटा थोड़ी देर इंतजार करो, सारी चीजें क्लियर होंगी। Cannot exceed supply voltage. और बाकी अगर तुम्हें विजुअलाइज करना है तो बेटा डिफरेंशियल amplifier की तरह सोचो। यहां एक इनपुट तो है नहीं, यहां तो दो इनपुट होंगे, तो फेज रिवर्सल की तो बात करोगे ही नहीं। यहां पे क्या लिखोगे, gain into V one minus V two. तो we to के लिए तो रिवर्सल है, लेकिन we one के लिए रिवर्सल नहीं है। डिफरेंशियल amplifier विजुअलाइज करो ना। ये तो मैं बस तुम्हें एक चीज बता रहा था, output voltage can not exceed supply voltage. अब op-amp के साथ हमको प्रॉब्लम क्या आ रही है, due to high gain the range of input voltages, the range of input voltages for which, for which linear characteristics, linear characteristics are observed is very narrow.
ठीक है, बहुत नैरो होता है, जिसके बाहर जाते ही ना आपका आउटपुट एकदम से सैचुरेट कर जाता है। ये हमारे साथ ड्रॉबैक है और इसी वजह से तो हम लोग नेगेटिव फीडबैक लगाते हैं यार op-amp के अंदर। अभी जब हम आगे के लेक्चर्स में जाएंगे, मतलब जो थर्ड लेक्चर होगा ना op-amp का, वहां पे नेगेटिव फीडबैक समझाऊंगा, तो वहां पे आप लोग यही सीखोगे नेगेटिव फीडबैक लगाने से आप क्या करते हो, आप गेन को कंट्रोल करते हो। इवन देखो मैंने अभी भी लिखवाया, using negative feedback we can control the gain in the desired range by changing the value of external resistance. तो इसका खुद का गेन इतना ज्यादा हाई है ना भाई कि अगर सैचुरेट कर गया तो क्या फायदा है। सैचुरेट करके पता है नुकसान क्यों है, एक तो वेवफॉर्म डिस्टॉर्ट हो जाएगी, दूसरी बात यह है कि इतना कम इनपुट के लिए ये linear ऑपरेशन दे रहा है कि इनपुट अगर मैंने 2 मिलीवोल्ट 3 मिलीवोल्ट भी लगाया ना तो ये सैचुरेशन में घुस जाएगा। अगर मैंने साइनोसोइडल वेव लगाई है तो ये उसको क्लिप कर देगा। मुझे एम्पलीफिकेशन चाहिए बट इतना ज्यादा थोड़ी चाहिए कि मेरी वेवफॉर्म ही क्लिप हो जाए। आप समझ रहे हो ना, amplifier में गेन इंपॉर्टेंट है but at the same time ये भी बहुत जरूरी है कि डिस्टॉर्शन ना आए। बात क्लियर हो रही है? डिस्टॉर्शन ना आए ये भी बहुत जरूरी है। ठीक है जी। देखो यहां पे एक चीज है ना जयेश, जैसे ये 10 वोल्ट है, ये गेन है 10 की पावर 5, तो आपने बोला ये पॉइंट है 10 की पावर माइनस फोर। वहीं अगर ये गेन 10 होता और ये 10 होता तो ये पॉइंट कहां पे पहुंचा होता आपका, 1 पे, 1 पे पहुंचा होता ना। बेसिकली मेरा कहना ये है कि अगर आप गेन कंट्रोल कर लें तो आप linear रीजन को बढ़ा सकते हैं। देखो अगर स्लोप घटा दो तो आपका linear रीजन बढ़ गया। बताओ, ऐसे सोचो, अगर आपने स्लोप घटाया तो आपका linear रीजन कम हो गया, बढ़ गया ना। सिंपल है, क्योंकि सैचुरेशन वोल्टेज तो वहीं रहने वाली है, जितना कम गेन उतना ज्यादा आपका linear रीजन। चमका आप सब लोग को, गेन कम करना क्यों जरूरी है और गेन को कम किससे करेंगे, नेगेटिव फीडबैक से। चाहे तो आप कंट्रोल सिस्टम के टर्म्स में सोच लो यार, G upon one plus G H, एक ओपन लूप सिस्टम का गेन अगर जी होता है, एक नेगेटिव फीडबैक वाले सिस्टम का गेन होता है G by one plus G H, यानी gain reduces due to negative feedback. ठीक है, मजा आ रहा है सभी लोगों को, बेसिक क्लियर हो रहे हैं। देखो ये चीज तो हर कोई बोल देता है यार कि सैचुरेशन वोल्टेज सप्लाई वोल्टेज है, मैंने ये भी आपको प्रूव करके दिखाया कि सैचुरेशन वोल्टेज या ये कह लो मैक्सिमम आउटपुट वोल्टेज जो होती है that is same as the supply voltage, उसके ऊपर नहीं जा सकते।
अब देखो इसका एप्लीकेशन कहां कहां पे होता है बेटा। फिल्टरिंग में एप्लीकेशन होता है, मैं आपको फिल्टर पढ़ाऊंगा। सिंगल सिग्नल कंडीशनिंग यानी सिग्नल को डिजायर्ड लेवल पे लेके जाना। जैसे सिग्नल को हो सकता है हमें क्लिप करना पड़े तो हम यहां रेक्टिफायर्स भी देखेंगे। हो सकता है सिग्नल का एम्पलीट्यूड बढ़ाना हो, ऑब्वियसली एक amplifier है। तो जब किसी इनपुट सिग्नल को हम एक डिजायर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं जो मुझको चाहिए, that is called as signal conditioning. और एरिथमेटिक ऑपरेशन, या फिर आप ये भी कह सकते हो मैथमेटिकल ऑपरेशन, जो मैंने अभी आपको इतने सारे लिख के बताए ना, वो सारे मैथमेटिकल ऑपरेशन हम लोग एक op-amp की मदद से कर सकते हैं। बट वहीं सोचो बीजेटी का जो amplifier हुआ या फिर आपका, अ, मॉसफेट का जो amplifier हुआ, उन सबसे थोड़ी ना ये सब ऑपरेशन हो पाते हैं। वहां तो बस गेन मिलता है, तीन चीजें निकालते थे, voltage gain, input resistance, output resistance, बस। लेकिन यहां काफी कुछ पॉसिबल है। अब देखो op-amp का एक मॉडल क्या होता है। op-amp को एक ट्रायंगल से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसके अंदर दो टर्मिनल होते हैं, इनपुट वन और इनपुट टू, ठीक है, इसीलिए बोला था डिफरेंशियल इनपुट, बट आउटपुट का एक ही टर्मिनल होता है। ये जो प्लस we और माइनस we है, these are the biasing voltage, या ये कह लो पावर सप्लाई, जिससे कि op-amp को आप ऑन कर रहे हैं, ठीक है। यहां पे दोनों टर्मिनल के बीच में एक इनपुट रेजिस्टेंस जिसके अक्रॉस आया वी इन, तो ये वोल्टेज कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स है। तो देखो वी इन आया, यहां A V into V in, और यहां पे सीरीज में आया आपके आउटपुट रेजिस्टेंस। क्या आया? Output resistance. तो ये जो op-amp है इसके अंदर टू इनपुट टर्मिनल्स, ठीक है, इसमें जो पॉजिटिव वाला टर्मिनल होता है बेटा वी इन वन, इसको कहते हैं नॉन इन्वर्टिंग इनपुट। क्या कहते हैं? Non inverting input. और जो नेगेटिव वाला टर्मिनल होता है वी इन टू, ये कहलाता है इन्वर्टिंग इनपुट। क्या कहलाता है? Inverting input. तो ये जो है ना आपका, ये एक वोल्टेज amplifier है बेटा, या ये कह दो वोल्टेज कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स। तो वही मॉडल दिखाया है अंदर, वोल्टेज कंट्रोल्ड वोल्टेज सोर्स।
ठीक है, इसके लिए आपका इनपुट रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए भाई, हाई होना चाहिए, और आपका आउटपुट रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए। जैसा अभी आप पढ़ के भी आ रहे हो ना, वोल्टेज amplifier में input resistance must be high, output resistance must be low. देखो मैं इन्फिनिटी तो नहीं बोलूंगा, प्रैक्टिकली तो पॉसिबल नहीं है, तो जो मैं आपको जीरो और इन्फिनिटी बता रहा था those were the ideal cases, कि अगर एक आइडियल amplifier बनाओगे तो एक इनपुट रेजिस्टेंस इन्फिनिटी होगा, आउटपुट वाला जीरो होगा। या फिर देखो अब अगर आप यार मॉसफेट से बना रहे होते तो भी एक बार के लिए पॉसिबिलिटी थी कि आप इनपुट रेजिस्टेंस इनफाइनाइट कर लेते वहां पे, क्योंकि इंसुलेटर लगा रहता है गेट के टर्मिनल पे। अब यहां पे आप क्या देखेंगे, ये जो V और माइनस V है, V and minus V are dual supply bias, dual supply bias, और ये जो V naught है ना, V naught हमेशा इन दोनों के बीच में ही लाई करता है, ऑलवेज। चाहे भाई आप फीडबैक लगा लो, चाहे आप फीडबैक मत लगाओ, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कभी भी आप सप्लाई को एक्सीड नहीं कर सकते, ठीक है। चाहे नेगेटिव फीडबैक हो चाहे पॉजिटिव फीडबैक हो, कुछ भी एप्लीकेशन ले लो, you can never go beyond these two values. Even जब आप पॉजिटिव फीडबैक पढ़ोगे ना बेटा, वहां पे आप पढ़ोगे श्मिट ट्रिगर, मल्टी वाइब्रेटर्स, वहां पे भी आप एक चीज नोटिस करोगे कि भैया आपका आउटपुट इसके बियॉन्ड नहीं जाता। These are called as the saturation voltages. बस आप ये कंट्रोल कर सकते हो कि सैचुरेट कब हो रहा है, कितने इनपुट के लिए हो रहा है, लेकिन सैचुरेशन पे आप इस वोल्टेज के बियॉन्ड नहीं जा सकते, ठीक है। इस वोल्टेज के बियॉन्ड तो कभी नहीं जा पाओगे। हाँ ये जरूर है भाई कि इससे कम वोल्टेज पे भी सैचुरेशन मिल सकता है, वो सब जीनर डायोड की मदद से होता है, वो आप क्वेश्चंस में देखोगे, खास करके जब श्मिट ट्रिगर वगैरह के सवाल देखोगे ना, हो सकता है ये 15 वोल्ट हो और मैं 10 पे ही इसको जो है सैचुरेट करा दूं यूजिंग अ जीनर डायोड, क्योंकि आपको तो पता ही है ना जीनर डायोड वोल्टेज को कांस्टेंट कर देता है, तो जैसे ही 10 के ऊपर जाओगे अगर जीनर ऑन हो गया तो वो 10 पे रोक देगा, वो 10 के आगे जाने ही नहीं देगा। बट ये सब आगे की बातें, इससे अभी हमें कोई मतलब नहीं है। अब देखो मजेदार बात ये होती है, ये जो आउटपुट टर्मिनल होता है ना, it can source as well as sink current.
Source as well as sink current. इसका मतलब है ये करंट सप्लाई भी कर सकता है और ये करंट एब्जॉर्ब भी कर सकता है। ऐसा मत सोचना आउटपुट टर्मिनल है तो करंट इससे बाहर ही जाएगा, करंट इसके अंदर भी आ सकता है बेटा। जस्ट क्या है, it, it depends on the external circuit कि ये करंट आपका वो बाहर देगा या फिर ये करंट अंदर की तरफ लेने लगेगा। मेरी बात सबको समझ आ रही है भाई? बताओ, मेरी बात सबको समझ आ रही है? अब यहां पे देखो, अगर आप कहेंगे कि इनपुट वोल्टेज कितना है तो डिफरेंशियल इनपुट बना, ये बना V in one minus V in two. ये इस टाइप से एक डिफरेंशियल इनपुट बन गया, V in one minus V in two. तो आउटपुट वोल्टेज जो है ना, that is gain multiplied by V in one minus V in two, ऐसा। इसीलिए तो डिफरेंशियल amplifier बोला, क्योंकि दो वोल्टेज के डिफरेंस को ये हमेशा एम्पलीफाई करता है। और इसीलिए बोला था डबल एंडेड इनपुट, क्योंकि दो इनपुट हैं, सिंगल एंडेड आउटपुट क्योंकि आउटपुट एक ही टर्मिनल से ले रहे हैं। बट सर आउटपुट का वोल्टेज भी तो दो के बीच में होना चाहिए, तो बेटा output voltage is the voltage of this terminal with respect to ground. तो आप आउटपुट जो है ना ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ले रहे हो, क्या कर रहे हो आप, आउटपुट ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ले रहे हो। अब देखो अगर इसका ब्लॉक डायग्राम बनाया जाए, ठीक है, <clears throat> ब्लॉक डायग्राम अगर बनाए, देखो ऐसे ना इसके अंदर चार स्टेजेस होती हैं। जो पहली स्टेज होती है ना उसके अंदर दो ही इनपुट होते हैं और दो ही उसके आउटपुट भी होते हैं, ठीक है। पहली स्टेज में दो इनपुट जाते हैं और दो उससे आउटपुट आपके निकलते हैं, ठीक है। इसके अगली स्टेज में ना एक ही इनपुट जाता है, तो यहां से आपका सिंगल इनपुट जाने लग जाता है।
ठीक है, तो इस तरह से op-amp जो है ना चार स्टेजेस से बनता है। अब इसकी चार स्टेजेस क्या-क्या होती हैं देखिएगा। ये है देखो V in one, V in two, जो मैंने अभी आपको पीछे दिखाया ना दो इनपुट से, इस स्टेज को बोलते हैं इनपुट स्टेज। Op-amp के अंदर ना बहुत सारे ट्रांजिस्टर होते हैं, बीजेटी या मॉसफेट की तरह सिंपल सा amplifier नहीं है। फिर बीच में ये जो सेकंड स्टेज आती है इसको बोलते हैं इंटरमीडिएट स्टेज। आप खुद सोचो भाई, अगर 10 की पावर 5 इसका गेन पहुंच रहा है, ये एक बीजेटी amplifier से तो नहीं पहुंचेगा। एक बीजेटी amplifier जो है 100-200 का गेन दे देता है, ठीक है। फिर अगला होता है बेटा लेवल ट्रांसलेटर। क्या होता है? लेवल ट्रांसलेटर। और फिर लास्ट वाला होता है आउटपुट स्टेज। क्या होता है? Output stage. अब इन स्टेजेस का सिग्निफिकेंस क्या है, ये स्टेजेस क्या-क्या हैं, ये हम कैसे समझें? बेटा सबसे पहला जो इनपुट स्टेज है जिसमें दो इनपुट और दो आउटपुट हैं, आप लोग बताओ ये क्या होगा? डिफरेंशियल amplifier जिन लोगों ने पढ़ा है, दो इनपुट दो आउटपुट है, ये कौन सा डिफरेंशियल amplifier है? जयेश अभी उस पे चलेंगे बेटा, इनपुट करंट जीरो वाला जो पॉइंट बोल रहे हो ना उस पे चलेंगे, अभी थोड़ा टाइम रुक जाओ। बताओ, ये होना चाहिए बेटा dual input balanced output differential amplifier. और जिन बच्चों ने डिफरेंशियल amplifier नहीं पढ़ा है, सर ये क्या है? बेटा ऐसे सोचो दो बीजेटी हैं जिन दोनों के बेस पे आपने इनपुट लगाया है और दोनों के कलेक्टर से आपने आउटपुट लिया है, ठीक है। दोनों के दो बीजेटी हैं इस इनपुट स्टेज के अंदर, दोनों के बेस पे एक एक इनपुट लगा है और दोनों के कलेक्टर से एक एक आउटपुट आया है, तो उसे बोलते हैं डुअल इनपुट बैलेंस आउटपुट, ठीक है। और ये जो स्टेज होती है ना, this decides the input resistance of op-amp. ये जो स्टेज है ये बताती है, क्योंकि input resistance resistance of first stage होता है ना, तो यही स्टेज बताएगी इनपुट रेजिस्टेंस ऑफ op-amp. और मैंने आपको डिराइव भी कराया था बेटा इनपुट रेजिस्टेंस क्या होता है, याद है? टू बीटा आर ई, याद है टू बीटा आर ई निकाला था डिफरेंशियल amplifier का इनपुट रेजिस्टेंस, तो वो है आपका op-amp का भी इनपुट रेजिस्टेंस, क्योंकि op-amp की जो शुरुआत हो रही है वो एक dual input differential output amplifier से हो रही है या डुअल इनपुट बैलेंस्ड आउटपुट। ये जो इंटरमीडिएट स्टेज है बेटा, ये भी एक डिफरेंशियल amplifier ही है, बट ये है dual input unbalanced output, unbalanced output differential amplifier. अब जिन बच्चों ने डिफरेंशियल amplifier नहीं पढ़ा वो क्या समझेंगे कि बेटा इसके अंदर भी दो बीजेटी हैं, दोनों के बेस पे एक एक इनपुट गया, लेकिन आउटपुट आपने एक के कलेक्टर से ही लिया, दोनों से नहीं, इसीलिए आउटपुट टर्मिनल एक रहा। लेवल ट्रांसलेटर क्या है, इस पे अभी हम लोग आएंगे। आउटपुट स्टेज क्या है, it is a push pull, push pull complementary. ये जो होता है ना, ये पावर amplifier होता है। सर पावर amplifier क्यों? देखो मैंने आपको बताया था जब मैंने डायोड बीजेटी में स्मॉल सिग्नल मॉडल पढ़ाया कि दो तरह के amplifier होते हैं, एक होते हैं स्मॉल सिग्नल amplifier जहां पे AC is much much less than DC, और एक होते हैं लार्ज सिग्नल amplifier जहां AC is comparable to DC and those are called as power amplifier. तो पावर amplifier जो होता है ना वो लार्ज सिग्नल amplifier होता है, और ये जो पावर amplifier है ये आपका आउटपुट स्टेज क्यों बना रहा है? क्योंकि बेटा जब एम्पलीफाई होते आ रहा है AC सिग्नल, तो AC सिग्नल का एम्पलीट्यूड काफी बढ़ चुका है। अब आप लास्ट स्टेज पे स्मॉल सिग्नल amplifier नहीं लगा सकते। देखो इनपुट में जो AC आया था वो तो छोटा था, चलो मान लिया, लेकिन दो बार एम्पलीफाई होने के बाद तब तो AC की वैल्यू बढ़ गई होगी। अगर आपने दो बार एम्पलीफाई कर दिया तब तो AC की वैल्यू बढ़ गई होगी। अगर दो बार एम्पलीफाई करके AC की वैल्यू बढ़ गई तो यहां स्मॉल सिग्नल amplifier नहीं लगेगा, यहां पे क्या लगाना पड़ेगा? Large signal amplifier. बात क्लियर हो गई? अब बात है सर ये लेवल ट्रांसलेटर क्या है, बाकी सब तो समझ आ गया, लेवल ट्रांसलेटर क्या है? बेटा देखो क्या होता है, op-amp जो है ना एक डायरेक्ट कपल्ड amplifier है, यानी यहां दो स्टेजेस के बीच में आप कैपेसिटर नहीं देते। अगर आप कैपेसिटर नहीं देते मेरे भाई तो ये डीसी को ब्लॉक नहीं करता, ये डीसी को आगे पास होने देता है। अगर डीसी पास होती जाएगी तो जो सिग्नल आपको आउटपुट पे मिलेगा that will be DC plus AC, जिसका डीसी लेवल भी बढ़ता जाएगा। अब डीसी लेवल बढ़ने से एक रिस्क ये हो सकता है कि आपका बीजेटी सैचुरेशन में चला जाए, जिससे कि आपकी वेवफॉर्म डिस्टॉर्ट होने लगे या वेवफॉर्म क्लिप होने लगे। तो लेवल ट्रांसलेटर का काम यह होता है कि आपका जो डीसी प्लस AC सिग्नल है उसमें से डीसी को हटा के AC को आगे पास कर दे। समझ में आया? अगर जब मैंने आपको पढ़ाया भी था बेटा मल्टी स्टेज amplifier बीजेटी के अंदर, तब भी मैंने डायरेक्ट कपलिंग का एक ही ड्रॉबैक बताया था कि डायरेक्ट कपलिंग में जब बीच में कपलिंग कैपेसिटर नहीं देते तो आपका डीसी भी आगे पास होता है, और जब डीसी आगे पास होता है तो डीसी का लेवल भी बढ़ते जाता है। उस लेवल को वापस नीचे लाने का काम किसका है? Level translator. तो देखो ये वाला पॉइंट हम लोग लिख लेते हैं। क्या बोल रहे हैं हम कि भाई op-amp is a direct coupled amplifier, op-amp is a direct coupled amplifier, so DC also passes, DC also passes from one stage to the next. ठीक है, transistor may saturate leading to clipping of waveform. So to remove, so to remove DC from waveform, level translator is used. Purpose समझ आया लेवल ट्रांसलेटर का? इसका काम एम्पलीफाई करने का नहीं है भाई, इसका काम एम्पलीफाई करने का नहीं है, इसका काम है सिग्नल में से डीसी हटाना। अब आप लोगों का एक क्वेश्चन होना चाहिए बेटा, जो आपके दिमाग में आना चाहिए तुरंत, कि सर इसका तो ये मतलब हुआ अगर मैं op-amp के इनपुट पे भी डीसी दे दूं तो लेवल ट्रांसलेटर हटा देगा, यानी कि लेवल ट्रांसलेटर के कारण op-amp सिर्फ AC को एम्पलीफाई कर सकता है, डीसी को नहीं।
ठीक है, ये सिर्फ AC को एम्पलीफाई कर सकता है, DC को नहीं। क्या सर ऐसा है? नहीं बेटा, लेवल ट्रांसलेटर ना एक पर्टिकुलर DC हटाता है, वो DC जो कि बायसिंग के कारण आ रही है। किसके कारण आ रही है? बायसिंग के। ऐसा नहीं है जैसे कैपेसिटर तो भेदभाव करता ही नहीं, कैपेसिटर अगर लगा दिए होते बेटा तब तो DC अगर तुम इनपुट भी देते ना वो उसको भी हटा देता, लेकिन लेवल ट्रांसलेटर इतना बेवकूफ नहीं है कि इनपुट वाले DC को हटाए। उसका काम है सिर्फ और सिर्फ उस DC को हटाना जो बायसिंग की वजह से आ रहा है। तो बेहतर हुआ ना, ये एक, एक कैपेसिटर से मच बेटर ऑप्शन हुआ, क्योंकि देखो बायसिंग वाला आउटपुट भी तो मिलता ही है ना कलेक्टर पे, कलेक्टर वोल्टेज जो होगी वो बायसिंग की वजह से भी तो होगी। तो देखो अगर आपके पास ऐसा सिग्नल है तो ये क्या करेगा बेटा, उसको ये उसको ना नीचे ले आएगा। अभी ये वाला पॉइंट मैं आपको लिखवाता हूं, डोंट वरी, ठीक है। तो लेवल ट्रांसलेटर क्या करता है, इस सिग्नल को जीरो पे ले आता है, समझे। तो ये आपका आउटपुट वर्सेस टी हो गया, किससे गुजर के? लेवल ट्रांसलेटर से, ठीक है। यहां तक बात क्लियर हुई? लेवल ट्रांसलेटर का पर्पस क्या होता है? अब देखो मैं आपको क्या बता रहा था, level translator does not remove, does not remove DC from input but only removes DC from biasing, ठीक है। अब आप लोग कह सोच रहे होंगे कि सर कैपेसिटर भी तो लगा सकते थे कपलिंग में। देखो कैपेसिटर लगाने के दो नुकसान होते। एक तो एक कैपेसिटर को जब एक आईसी पे फैब्रिकेट किया जाता, it will require a large chip area, पहली बात, it will require a large chip area. दूसरी बात, कैपेसिटर कभी भेदभाव नहीं करेगा ये डीसी बाइसिंग से आया या इनपुट से आया, कैपेसिटर डीसी को ब्लॉक कर देगा। यानी अगर आपने op-amp में कैपेसिटर लिया होता तो op-amp can never amplify DC voltage, it will only and only work on the AC voltage. ठीक है, तो अगर मैं आपसे यहां पे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं, why RC coupling is not used, क्या है ना, ये जो op-amp होता है ये एक integrated circuit की तरह आता है, एक चिप की तरह। और मेरे हिसाब से आप लोगों ने कॉलेज की लैब में देखा भी होगा, मैक्सिमम बच्चों ने, आईसी 741 के नाम से आता है। पहली बात तो capacitor requires large chip area, ठीक है। दूसरी बात, कैनॉट एम्पलीफाई DC इनपुट, क्योंकि जो कपलिंग कैपेसिटर होता है ना, इसका लो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स बहुत पुअर होता है। आपको याद है ना, लो फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी दोनों पे गेन कम होता था। लो फ्रीक्वेंसी पे आपका कपलिंग और बाईपास कैपेसिटर की वजह से, और हाई फ्रीक्वेंसी पे due to parasitic and load capacitance. याद है? यही चीज आपने मॉसफेट में भी बोली थी, यही चीज आपने जेफेट में भी बोली थी, यही चीज आपने बीजेटी में भी बोली थी। अब समझ आ रहा है, op-amp बाद में पढ़ रहे हो तो कितनी सारी चीजें कनेक्ट कर पा रहे हो। अब देखो बहुत सारी जगह क्या होता है ना, op-amp सीधे डायोड के बाद ले आते हैं। अब भले ही डायोड के बाद पढ़ लोगे, ऐसा नहीं है कि सर्किट नहीं सॉल्व कर पाओगे, सर्किट तो तुम बना ही लोगे, ये नेटवर्क से ही होगा पूरा सॉल्व, दो क्लास के बाद पूरा नेटवर्क लगते दिखेगा तुम्हें। लेकिन क्या ये सारी चीजें क्लियर होंगी? ये सब कुछ क्लियर नहीं होगा, ये सब समझ ही नहीं आएगा क्या बातें हो रही हैं। तो ये सब बातें जो है बेटा ना तो ये ईडीसी में होंगी, क्योंकि ईडीसी में किस बात की कपलिंग, ईडीसी में किस बात का कैपेसिटर, बीच में कपलिंग कैपेसिटर, बाईपास कैपेसिटर, और एनालॉग वाला मास्टर कह देगा कि ये सब एनालॉग में नहीं होता, एनालॉग में सर्किट पे फोकस करो। तो बातें, ये सारी बातें फिर होंगी कहाँ, ये सारे कॉन्सेप्ट हमको समझ आएंगे कहाँ? अगर एनालॉग में हम कह देंगे कि हमें तो सिर्फ नेटवर्क करना है, और ईडीसी वाला कहेगा मैं तो तुम्हें बीजेटी के अंदर की बात बता रहा हूं, बीजेटी से जुड़ के op-amp बनता है, ये मेरे स्कोप में नहीं है।
तो किसके स्कोप में आया, ऐसा करके ना इवेंचुअली ये सारी बातें छूट जाती हैं। तो आप ऐसा मत सोचो जो मैं एनालॉग में थ्योरी दे रहा हूं मैं आपको ईडीसी पढ़ा रहा हूं, ईडीसी नहीं पढ़ा रहा हूं। EDC is much much different than this. मैं सिर्फ आपको जो सर्किट्स बन रहे हैं उनका फिजिकल सिग्निफिकेंस समझा रहा हूं कि ये सर्किट ऐसे ही क्यों बना है। देखो एक नेटवर्क है, नेटवर्क सब्जेक्ट के अंदर आपको ना कभी भी किसी सर्किट के फिजिकल सिग्निफिकेंस से मतलब नहीं है, लेकिन एनालॉग में these are the circuits that are practically being used, these are not just random circuits. ऐसा नहीं है कुछ भी बना दिया, सर्किट बनाया गया किसी पर्पस से बनाया गया, उसके बीच में रेजिस्टेंस लगा, कैपेसिटेंस लगा, बायसिंग लगी, लेवल ट्रांसलेटर लगा, ये सारी चीजें बेटा, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं। ऐसे ही रैंडमली सर्किट नहीं बन रहे। तो मुझे बताओ ये बात समझ में आया, कैपेसिटर क्यों यूज नहीं किया आपने? बताओ भाई, कैपेसिटर आपने क्यों यूज नहीं किया, बताइए भाई। अगला पॉइंट समझेंगे। देखो लेवल शिफ्टर, लेवल ट्रांसलेटर को ना लेवल शिफ्टर भी कहते हैं। Level shifter has high Z in due to which there is no loading effect effect on intermediate stage. अच्छा पता है तुम्हें एक चीज और बताऊं, डीसी आई क्यों? एक रीजन और है, एक तो डीसी कैपेसिटर के कारण रुकती जो कि नहीं रुकी। एक ना ये ब्लॉक डायग्राम देखना, यहां बैलेंस्ड आउटपुट है। बैलेंस्ड आउटपुट के अंदर आप क्या करते हो बेटा, बैलेंस्ड आउटपुट में दो कलेक्टर की वोल्टेज का डिफरेंस लेते हो, तो यहां तो कोई डीसी नहीं आती है, बैलेंस्ड आउटपुट में कोई डीसी नहीं पहुंचता है, क्योंकि जब दो कलेक्टर की वोल्टेज का डिफरेंस लेते हैं डीसी कट जाता है। अगर मान लो दोनों पे तीन तीन वोल्ट आ रहा था तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो गया, लेकिन यहां डीसी पहुंचता है, यहां पे डीसी पहुंचता है ड्यू टू अनबैलेंस आउटपुट। यहां आपने एक ही कलेक्टर से आउटपुट लिया है, तो ये जो इंटरमीडिएट स्टेज है ना, यही डीसी को लेके आती है। डीसी पहली स्टेज से कभी नहीं आता, डीसी सेकंड स्टेज से आता है। ये बात समझ में आई? सेकंड स्टेज के कारण डीसी इंट्रोड्यूस हुआ, वरना डीसी नहीं आता।
अगर सेकंड स्टेज भी बैलेंस होती। फिर सर सेकंड स्टेज को बैलेंस काहे नहीं बना दिए? क्योंकि बेटा मुझे सिंगल एंडेड आउटपुट चाहिए था, मुझे आउटपुट का एक ही टर्मिनल चाहिए था जब मैं op-amp डिजाइन कर रहा था। इस कारण से मुझे एक स्टेज अनबैलेंस लेनी ही पड़ेगी, वरना आउटपुट के हमेशा दो टर्मिनल चलते रहेंगे तो मेरे पास फाइनली भी आउटपुट के दो टर्मिनल आएंगे। वो मैं नहीं चाहता था, मैं चाहता था एक सिंगल टर्मिनल जिसपे आउटपुट मिलेगा with respect to the ground. बात क्लियर हो गई? बताओ, मैं लिख भी देता हूं, biasing DC is introduced, introduced by intermediate stage due to unbalanced output. Feel आ रहा है ना सबको सारे कॉन्सेप्ट्स का? और जो बच्चे डिफरेंशियल amplifier पढ़ के आए हैं मेरे साथ, वो लोग बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पा रहे होंगे ये सारी चीजें। मैंने बताया भी था बैलेंस्ड आउटपुट के अंदर आपका कॉमन मोड सिग्नल भी कैंसिल हो जाता है, डीसी भी कैंसिल हो जाती है, लेकिन अनबैलेंस आउटपुट में डीसी कैंसिल नहीं होगी। बेटा लेवल ट्रांसलेटर इनपुट के डीसी को पास कर देगा सौरभ। लेवल ट्रांसलेटर का काम होता है जो बायसिंग वाला डीसी है उसको हटाना, यानी बायसिंग वाले डीसी को कैंसिल करना। अगर इंटरमीडिएट स्टेज में बायसिंग के कारण 5 वोल्ट का डीसी आ रहा है तो ये 5 वोल्ट नीचे शिफ्ट कर देगा। इनपुट सप्लाई के कारण जो डीसी आ रहा है, जो V in one V in two से आ रहा है, उसको ये अफेक्ट नहीं करेगा। लेकिन अगर कैपेसिटर होता तो कैपेसिटर भेदभाव नहीं करता, वो DC V in one V in two से आया है कि बायसिंग से आया है, वो सबको रोक देता। सिंपल सी तो बात है, काहे कंफ्यूज हो रहे हो सौरभ इसमें? अब देखो कुछ इस टाइप का आपका जो है ना लेवल ट्रांसलेटर बनता है। जैसे एक सिंपल बीजेटी से अगर बनाओगे, ये वी इन है, ये V in minus V B E हो गया, और यहां पे आप क्या कर सकते हो ना, रेजिस्टेंस वेरी करके आप आउटपुट को वेरी कर सकते हो। ठीक है, आउटपुट के लेवल को ना आप इस टाइप से वेरी कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो। ठीक है, वोल्टेज डिवीजन के हिसाब से। But removing biasing DC can after biasing and Q point can alter.
तो बेटा अगले वाले के लिए सप्लाई अपने आप लगी होगी ना, मतलब लेवल ट्रांसलेटर को तुमने अलग से भी सप्लाई दी है, तुम पुश पुल amplifier को अलग से भी सप्लाई दोगे, तो आप ये नहीं चाहते कि उसके अंदर जो है ना बेस पे भी सप्लाई आए, आप ये नहीं चाहते बेस पे भी डीसी आए, वो भी पिछली स्टेज से। आप क्या चाहते हो कि जो बायसिंग है वो मैं अपने हिसाब से डिजाइन करूं, जैसे वोल्टेज डिवाइडर बायस, जैसे सेल्फ बायस, वो डिवाइस की जो बायसिंग है वो मैं अपने हिसाब से करूं, वो पिछली स्टेज पे डिपेंडेंट ना हो। बात समझ रहे हो लोकेश? बायसिंग हर स्टेज की सेपरेटली की जाएगी with the same supply voltage VCC. Separate करने का क्या मतलब हुआ कि आप उसको अलग-अलग रेजिस्टेंस की मदद से बायसिंग करोगे, तो आप हर एक के जो, जैसे मान लो अगर आप हर स्टेज को वोल्टेज डिवाइडर बायस दे रहे हो, तो वोल्टेज डिवाइडर बायस के लिए जो आप रेजिस्टेंस यूज कर रहे हो ना, वो हर स्टेज के इंडिविजुअल रेजिस्टेंसेज हैं। आप ये नहीं चाहते कि पिछली स्टेज उसकी बायसिंग को अफेक्ट करे। आउटपुट कांस्टेंट हुआ कोई दिक्कत नहीं है बेटा, मेरा कहना यह है कि आउटपुट सिर्फ इनपुट पे डिपेंड करना चाहिए, बायसिंग पे नहीं। तो बायसिंग वाला जो कंपोनेंट है जो कि यहां इनपुट पे आ गया है, बायसिंग वाला जो कंपोनेंट है ना जो इनपुट पे आ गया है, इसे हटाना होगा, ठीक है। आउटपुट कभी भी बायसिंग पे डिपेंड ना करे। तो इसीलिए देखो ये जो लेवल ट्रांसलेटर है ना, यहां पे इनपुट में क्या आ रहा है, इनपुट के अंदर दो चीजें आ रही हैं, एक तो बायसिंग डीसी और एक आ रहा है एम्पलीफाइड इनपुट, इनपुट जो कि एम्पलीफाई हो चुका है। इसमें से बायसिंग डीसी हटाना ये काम है आपका लेवल शिफ्टर या लेवल ट्रांसलेटर सर्किट का। अच्छा सर, ये बीजेटी में अभी आपने बताया था जब क्यू पॉइंट को स्टेबलाइज करवाना था। देखो बीजेटी में क्यू पॉइंट स्टेबलाइजेशन एक अलग चीज थी मेरे बच्चे, यहां क्यू पॉइंट स्टेबलाइजेशन की बात नहीं कर रहा। यहां मुझे समस्या क्या आ रही है कि एक स्टेज के आउटपुट में अगर डीसी इन्वॉल्व हो गया है तो वो फाइनल आउटपुट पे भी पहुंच जाएगा, क्यू पॉइंट को तो हिलाएगा हिलाएगा, लेकिन साथ-साथ फाइनल आउटपुट पे भी मिलेगा, जबकि फाइनल आउटपुट पे जो सिग्नल मिलना चाहिए वो इनपुट के कारण आना चाहिए, वो इनपुट का एम्पलीफाइड वर्जन होना चाहिए। That should not be a part of biasing. वहां बायसिंग में 5 वोल्ट लगा है, 10 वोल्ट लगा है, कुछ भी लगा है, does, uh, it should not matter. बात समझ में आ रही है सौरभ? इतना कंफ्यूज मत हो जाओ भाई। तुम्हें तो मैं थोड़ा सा सॉर्टेड स्टूडेंट समझता था, मतलब जिसको सब चीजें समझ आ रही हैं, तुम इतना घूम गए हो इसके अंदर, इतनी सी चीज के अंदर, समझ रहे हो? जैसे आप ऐसा सोचो, चलो एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। मान लो आप घर में टीवी चलाते हो, टीवी का चैनल किसके आधार पे होना चाहिए? टीवी का जो चैनल है वो रिमोट के हिसाब से सेट होना चाहिए। रिमोट की बैटरी कम ज्यादा होने से क्या टीवी के चैनल पे असर पड़ना चाहिए? नहीं। यानी टीवी मुझे क्या आउटपुट दे रहा है वो मेरे इनपुट सिग्नल पे डिपेंड करे कि रिमोट का कौन सा बटन दबाए, ना कि पावर सप्लाई पे। अगर बायसिंग वाला जो आउटपुट है या बायसिंग वाली जो वोल्टेज है ना वो इनपुट में घुस गई और इनपुट से आउटपुट पे पहुंच गई, तो बायसिंग बदलने से आउटपुट बदलेगा, which should not happen. Output should only change when input changes, not when the biasing changes. ठीक है। और ये वाला सर्किट हमने क्यू पॉइंट स्टेबिलिटी में पढ़ा था भाई, डायोड बायस, डायोड कंपेंसेशन पढ़ा था ना, तो यहां पे डायोड से भी आप बायसिंग कर सकते हो बीजेटी की, और ये लेवल ट्रांसलेटर आपका बन जाएगा। तो लेवल ट्रांसलेटर में ज्यादा कुछ नहीं है, बीजेटी की मदद से kind of a voltage divider network ही हम स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो आपको लेवल ट्रांसलेटर का सिग्निफिकेंस पता होना चाहिए, इसके सर्किट एनालिसिस में आपको नहीं घुसना है, है ना, एकदम घुस के सर्किट एनालिसिस नहीं करना है। अब मुझे बताओ चारों स्टेजेस क्लियर हैं? चार स्टेज क्या होती हैं? तो देखो ये है उसका विकराल रूप। ये पहला है डिफरेंशियल amplifier, ठीक है, डुअल इनपुट और बैलेंस्ड आउटपुट। रुको, इसमें एक वायर मिसिंग है। देखो यहां से इसके कलेक्टर से भी एक आउटपुट निकलता है और ये दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस में जाके घुसता है। ठीक है, तो देखो यहां पे दोनों ट्रांजिस्टर के बेस पे एक एक इनपुट दिया, दोनों के कलेक्टर से एक एक आउटपुट दिया। ठीक है, दोनों के कलेक्टर का आउटपुट इंटरमीडिएट स्टेज के एक एक ट्रांजिस्टर के बेस में गया, लेकिन यहां पे आउटपुट एक ही से लिया, यहां पे आउटपुट एक ही से लिया, जो कि किसमें दिया, लेवल ट्रांसलेटर में। लेवल ट्रांसलेटर ने डीसी को रिमूव किया और फिर इसने किसको आउटपुट दिया, push pull type of amplifier को। तो देखो बायसिंग सबको आपने वीसीसी से दे रखा है, किससे दे रखा है सबको बायसिंग आपने बेटा वीसीसी से दे रखा है। तो मैं यही तो कह रहा हूं, एक स्टेज की बायसिंग दूसरे पे डिपेंड ना करे, क्योंकि उसकी बायसिंग के लिए हमने सेपरेट रेजिस्टेंसेस लगा रखे हैं। मैं ये नहीं कहता पिछली स्टेज उसकी मदद करेगी डीसी में भी ना, पिछली स्टेज से उसका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। आपको यहां पे बस काम का सिग्नल आगे भेजना है। काम का सिग्नल कौन सा है, जो इनपुट से आ रहा है उसको आगे भेजना है, बायसिंग को आगे नहीं भेजना। बायसिंग तो हर स्टेज की अपने आप इंडिपेंडेंट है। इनपुट यहां पे है ना बेटा, जैनुल क्या कर रहे हो, ये रहा इनपुट, और ये रहा आउटपुट। ये आपका सेकंड सप्लाई हो गया और ये फर्स्ट सप्लाई हो गया। हो गए ना पांच टर्मिनल जो मैंने दिखाए थे, ठीक है, हो गए पांच टर्मिनल जो मैंने दिखाए थे। दो सप्लाई वाले हो गए जो सैचुरेशन वोल्टेज को डिसाइड करते हैं, एक आउटपुट वाला हो गया और दो इनपुट के लिए टर्मिनल्स हो गए। अब मुझे बताओ, अब अच्छे से क्लियर है op-amp का इंटरनल सर्किट, op-amp बनता कैसे है? अब आप खुद ही सोच लो, जब इतने सारे ट्रांजिस्टर इन्वॉल्व हैं, obviously it is an integrated circuit. इसको ऐसे ही तो बना नहीं देंगे हवा में, ठीक है, इसको ऐसे तो बना नहीं देंगे डिस्क्रीटली अलग-अलग कंपोनेंट को जोड़ करके। तो भाई अगर बढ़िया से समझ आ गया, तुम लोगों के सारे डाउट क्लियर हो गए हैं op-amp के इंटरनल सर्किट को लेके, तो एक बार चैट में दिल बन जाना चाहिए, है ना, इस तरह से नहीं चलेगा फिर। हाँ भाई, V in one is non inverting. चलो फटाफट से चैट में दिल बन जाने चाहिए। इतने हम लोग ड्रिंक्स ब्रेक ले रहे हैं यार, पानी वानी पी लें। अब क्या यार, तो सौरभ ने जो है ना पूरा ही एकदम परेशान कर दिया आज। चलो भाई चला जाए आगे। चलो फिर अब अगला आता है बेटा mathematical model of op-amp. तो op-amp का ये मॉडल मैंने अभी भी आपको दिखाया था कि यहां पे दो टर्मिनल होते हैं V1 और V2, उनका जो डिफरेंस होता है वो कहलाता है इनपुट वोल्टेज, और यहां इनपुट वोल्टेज या फिर ये कह दो, चलो इसको VD बोल दो। VD मतलब होता है डिफरेंशियल इनपुट। क्या मतलब होता है VD का? डिफरेंशियल इनपुट। तो A क्या हो गया? A हो गया open loop gain of op-amp, जो कि बहुत ही हाई होता है। मैंने बताया ना 10 की पावर 5, 10 की पावर 6 इस रेंज में होता है। आर आई हो गया इनपुट रेजिस्टेंस और are not हो गया आपका आउटपुट रेजिस्टेंस, ठीक है। और मैंने आपको बताया भी यहां पे जो आउटपुट टर्मिनल है वो करंट को सप्लाई भी कर सकता है और वो करंट को एब्जॉर्ब भी कर सकता है। आईपी क्या होता है? आईपी होता है आपका नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का input current, input current of non inverting terminal. अच्छा मैं आपको बता दूं, कल भी आपकी क्लास रहेगी, ठीक है, दिवाली वाले दिन ऑफ रहेगी 24th को, बाकी कल भी आप लोगों की क्लास है। I N is input current of inverting terminal.
ये आपके दो करंट है, I naught is the output current. अब देखो वो अलग बात है कि ये जो आईपी और आईएन होते हैं ना, ये बहुत कम होते हैं as compare to I naught, क्योंकि इनपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है ना, तो IP and IN are much much less than I naught. ठीक है, ये एकदम जीरो नहीं होते, इनको जीरो होने के लिए इनपुट रेजिस्टेंस को कायदे से इनफाइनाइट होना पड़ेगा भाई, इनपुट रेजिस्टेंस को कायदे से इनफाइनाइट होना पड़ेगा। लेकिन जब इनपुट, इनपुट रेजिस्टेंस आपका हाई है तो आप ये जरूर कह सकते हो, ठीक है, आप ये जरूर कह सकते हो कि आईपी और आईएन बहुत छोटे होंगे as compare to I naught. बात क्लियर हो गई? अब वहीं अगर बेटा एक आइडियल op-amp होता, आइडियल op-amp होता तो इसको कैसे हम लोग दिखाते, देखना। आइडियल op-amp होता ना तब मैं कह देता कि भाई इनपुट रेजिस्टेंस तो इंफिनिटी ले लो, ठीक है, तब मैं कह देता इनपुट रेजिस्टेंस को इंफिनिटी ले लो, और यहां पे आप क्या दिखाते ऐसे, ठीक है, ये वीडी माने डिफरेंशियल इनपुट और ये एवी इंटू वीडी, तो ऐसे दिखाते ना। तो आइडियल op-amp में क्या कहते कि input resistance R in tends to infinity, ठीक है, output resistance R naught tends to zero. और दूसरी बात देखो यहां पे क्या आप लोग बोल सकते थे, क्योंकि इनपुट रेजिस्टेंस इंफिनिटी हो गया तो आईपी और IN is zero, but I naught को कभी अपने से जीरो मत मानना बेटा किसी भी केस में, ठीक है, आउटपुट करंट को कभी भी अपने से जीरो मत मानना, लेकिन किस केस में, आइडियल हो चाहे प्रैक्टिकल हो, नेवर एवर एज्यूम, ठीक है, never ever assume that I naught is zero, just assume that IP and IN is zero, ठीक है। तो यहां पे आउटपुट वोल्टेज फिक्स आ गई एवी इंटू वीडी, और ये जो है ना ये इंडिपेंडेंट ऑफ लोड हो गई। इंडिपेंडेंट ऑफ लोड का मतलब सर यानी इंडिपेंडेंट ऑफ आई नॉट, ठीक है, आई नॉट से इंडिपेंडेंट आ गई ना, आई नॉट से इंडिपेंडेंट आ गई, क्योंकि देखो अगर are not लगा रहता, अगर are not लगा रहता मेरे बच्चों तो क्या होता, are not के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप आता, यानी we not depend करता आई नॉट पे। We not आप लिखते A V V D minus I naught R naught, जैसे यहां पे लिखते तो A into V D minus I naught R naught, तो आपको इसका ड्रॉप कंसीडर करना पड़ता, लेकिन अभी आप कोई ड्रॉप कंसीडर नहीं करोगे because are not is zero, समझे? तो इंडिपेंडेंट ऑफ लोड हो गई। अब बात आती है फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की। अब देखो यार, मैंने अभी आपको बताया कि op-amp एक डायरेक्ट कपल्ड amplifier है। Op-amp is a direct coupled amplifier, so it can amplify DC as well. Capacitor तो DC को रोक लेता ना, तो ये DC को भी एम्पलीफाई कर सकता है, करेक्ट बात है। तो देखो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, जिन बच्चों ने मल्टी स्टेज पढ़ा है वो पहले देख चुके हैं ये ग्राफ। यहां पे गेन वर्सेस फ्रीक्वेंसी की हम बात करते हैं, तो गेन वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ कैसे बनता है भाई, कुछ इस टाइप से, ठीक है, कुछ इस टाइप से। यानी डीसी पे आपको गेन जीरो नहीं मिलता है, डीसी के अंदर आपको गेन जीरो नहीं मिलता है। Gain is a finite value as DC, at DC also, ठीक है। तो यहां पे आपको मैक्सिमम गेन मिलेगा, जहां पे बेटा आपको गेन इससे one by root two times मिल जाए, जहां पे गेन आपको इससे one by root two times मिल जाए, that is your bandwidth. इसको हम बोल देते हैं एफ एल। और अगर कहीं पे मेरे बच्चों गेन आपको वन मिल जाए ना, तो उसको क्या बोलते हैं, यूनिटी गेन बैंडविड्थ या यूनिटी गेन फ्रीक्वेंसी।
ठीक है, जहां पे आपको गेन वन मिल जाए that is F T, unity gain frequency या फिर यूनिटी गेन बैंडविड्थ। बात क्लियर है भाई? अब सर लो फ्रीक्वेंसी पे तो चलो समझ आ रहा है कि कपलिंग कैपेसिटर ना होने की वजह से यहां पे आपको हाई गेन मिल रहा है। तो due to absence of coupling capacitor, है ना, coupling capacitor low frequency response बिगाड़ता है ना, due to absence of coupling capacitor we get high gain at low frequency. लेकिन मेरे बच्चों ये high frequency, high frequency gain reduces due to compensating capacitor. ठीक है, op-amp के अंदर ना कॉम्पेंसेटिंग कैपेसिटर लगाया जाता है, उसकी वजह से हाई फ्रीक्वेंसी गेन रिड्यूस होता है। तो अगर आप आईसी 741 देखोगे ना जो op-amp की है, इसमें इनबिल्ट होता है कॉम्पेंसेटिंग कैपेसिटर, और ऐसे ही एक आईसी आती है आईसी 708, उसमें एक्सटर्नल लगता है, उसमें आपको ना बाहर से लगाना पड़ेगा, उसमें इनबिल्ट नहीं होता। अब देखो इसका जो रिस्पॉन्स है बेटा वो हमें एक लो पास फिल्टर की तरह नजर आ रहा है। यहां पे इसका जो रिस्पॉन्स है लो पास फिल्टर की तरह नजर आ रहा है। तो गेन को मैं क्या लिख दूंगा, A max one plus F by F L whole square, ये होगा। ठीक है, ये आपका किसकी तरह दिख रहा है, लो पास फिल्टर की तरह दिख रहा है। बेटा ये कोर्स जनवरी तक चलेगा, ठीक है, अभी तीन महीना और। लो पास फिल्टर। अब यहां पे हम लोग क्या करेंगे, यहां पे एफ एल क्या हुआ, एफ एल हो गया कट ऑफ फ्रीक्वेंसी या थ्री डीबी फ्रीक्वेंसी। ये तो दिख रहा है ना, ये लो पास फिल्टर की तरह रिस्पॉन्स है। यहां पे एफ एल है कट ऑफ फ्रीक्वेंसी या थ्री डीबी फ्रीक्वेंसी। अगर यूनिटी गेन फ्रीक्वेंसी चाहिए तो क्या करोगे, आप ना नीचे वन को इग्नोर कर दोगे क्योंकि एफ टी बहुत बड़ा होता है एफ एल से, दिख ही रहा है F T is much larger than F L, तो एफ टी आ गया A max into F L, ठीक है, A max into F L. बात क्लियर हो गई? ये जो ए मैक्स है ना, this is nothing but open loop gain, this is nothing but open loop gain. अब किसी किसी के दिमाग में आ रहा होगा सर ये कॉम्पेंसेटिंग कैपेसिटर क्या है, ये लगाया जाता है टू इंप्रूव स्टेबिलिटी, ठीक है, op-amp की स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए कैपेसिटर होता है, तो इसके कारण हाई फ्रीक्वेंसी गेन आपका कम हो जाता है। तो ये फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है op-amp का। अब देखो इसका गेन जितना कम करते जाओगे by using external resistance, by using negative feedback, आपकी बैंडविड्थ उतनी ही बढ़ती जाएगी, क्योंकि आप जानते हो gain into bandwidth is constant. Clear? Gain into bandwidth constant होता है, तो आप जितना गेन को कम करोगे by the use of negative feedback, आपकी बैंडविड्थ उतना ही बढ़ेगी, ठीक है। तो ये बेसिक की बात हो गई। अब मैं आपको जो है ना कल के लेक्चर में op-amp के कुछ पैरामीटर्स बताऊंगा, जैसे bias current, offset current, offset voltage, C M R R, S V R R, slew rate, ये सारी चीजें हम लोग कल डिस्कस करेंगे। बट अभी हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, देखते हैं आपको कितना समझ आया। बताओ, An ideal op-amp has dash voltage gain and dash bandwidth. Ideal op-amp में क्या होना चाहिए बताइए जी। बी चंदन भाई एक ही बार लिख लो, काहे लिखते जा रहे हो। देखो आइडियल op-amp में कायदे से डी होना चाहिए। आइडियल op-amp में आप ये नहीं बोलोगे ना gain into bandwidth is constant, क्योंकि आइडियल है वो, ये सब प्रैक्टिकल रूल को फॉलो नहीं करेगा। आइडियल op-amp का गेन भी इनफाइनाइट होगा और इनफाइनाइट बैंडविड्थ माने कितने भी फ्रीक्वेंसी का आप सिग्नल लगा दें, हर फ्रीक्वेंसी को वो एम्पलीफाई कर सकता है। अगर जीरो बैंडविड्थ हो गई मेरे भाई तो वो आइडियल किस बात का, वो तो किसी भी सिग्नल को एम्पलीफाई नहीं कर पाएगा। जीरो बैंडविड्थ का मतलब समझ रहे हो, बैंडविड्थ क्या होता है, वो रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज जो कि एम्पलीफाई हो सकती हैं। तो जीरो बैंडविड्थ का मतलब है ये amplifier किसी को भी एम्पलीफाई नहीं कर सकता, तो दैट इज अ वेस्ट। उसको आइडियल थोड़ी बोलोगे। आइडियल क्या होता है, बेस्ट होता है। आइडियल amplifier बेस्ट amplifier होता है, तो वहां फ्रीक्वेंसी लिमिटेशन आनी ही नहीं चाहिए, यानी वहां कोई कैपेसिटर ही ना हो जो हमारे गेन को घटाए या हमारे फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स को खराब करे। वहां हमें कांस्टेंट ऑल पास फिल्टर की तरह गेन मिलना चाहिए।
इनफाइनाइट वोल्टेज गेन बेटा op-amp का हाई होता है तो आइडियल का कितना होगा ऋषि का? इनफाइनाइट ही तो होगा। एक op-amp का वोल्टेज गेन अगर हाई होता है तो आइडियल का इनफाइनाइट। अगला, output impedance of an ideal op-amp is, output impedance कितना होगा एक आइडियल op-amp का, बताइए फटाफट। अभी लिखवाया हूं मैं आपको आइडियल op-amp, क्या आएगा? A, yes, it will be zero, output impedance will be zero. चलो, initially operational amplifier are with the help of, initially आपने op-amp किसकी मदद से बनाए थे बताइए? जब तक integrated circuits का आविष्कार नहीं हुआ, ठीक है, जब तक integrated circuits का आविष्कार नहीं हुआ तब तक आपने किसकी मदद से बनाए बताओ? तुम लोग ये सोच रहे होगे ना डी में कि दोनों दे रखे हैं, जुगाड़ तो सही है, ठीक है। तो वैक्यूम ट्यूब और डिस्क्रीट डिवाइसेस, डिस्क्रीट डिवाइसेस माने जैसा मैंने सर्किट दिखाया था ना, आप अलग अलग बीजेटी खरीद के लाए, वैसी आपने वायरिंग की, वैसे आपने रेजिस्टेंस लगाए और op-amp बना लिया। Last, op-amp is best example of analog IC या डिजिटल आईसी? op-amp कौन सी आईसी है, कौन सा integrated circuit है, एनालॉग या डिजिटल? ये तो बच्चा बच्चा बता देगा। एनालॉग। भाई एनालॉग ही पढ़ रहे हैं तो सर एनालॉग ही होगा, डिजिटल काहे होगा, ठीक है। तो आज के लिए यहीं तक रखते हैं बेटा, कल हम लोग मिलने वाले हैं, ठीक है, कल हम लोग मिलने वाले हैं। और कल हम लोग क्या करेंगे, कल हम लोग जो है ना op-amp के पैरामीटर्स पढ़ेंगे, उस पे न्यूमेरिकल बनते हैं। और देखो जैसा मैंने बताया, थर्ट, आपको अभी फर्स्ट 300 Subscribers को 25% ऑफ मिल रहा है as a Diwali give away. अगर आप एक साल या उससे ज्यादा का सब्सक्रिप्शन लेते हो, ये कोड है जो कि आपको लगाना होगा to get this 25% discount, लेकिन ये दिवाली के दिन तक ही बस वैलिड है, ठीक है। और आप लोग यहां जाके बेटा स्पेशल क्लासेस कर सकते हैं। इन स्पेशल क्लासेस के अंदर आपको बीजेटी, डायोड, मॉसफेट, इन सब के पीवाईक्यू कर सकते हो और बहुत ही जल्द op-amp भी हो जाएगा। मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीक तक op-amp का मेजर पोर्शन कवर कर दूं, तो आप op-amp के पीवाईक्यू भी कर पाएंगे।
और देखो भाई, यहाँ पे Unacademy आते हो तो प्लस और आइकॉनिक दो फैसिलिटी हैं आपके लिए। दोनों में ही बेटा आपको टॉप एजुकेटर्स मिल रहे हैं, स्टडी मटेरियल मिल रहा है ऐप पे, टेस्ट सीरीज मिल रही है। आपको नए क्वेश्चंस में डाउट आता है तो आइकॉनिक वाले बच्चों को वीडियो सोल्यूशन मिलेगा, घर के लिए printed notes, one to one guidance, strategy, study plan और ओपन हाउस सेशन में आप बात कर सकते हो टीचर से, ये आपको मिलेगा in case of iconic subscription. नहीं बेटा, दिवाली के दिन क्लास नहीं होगी, अब कल होके फिर ट्यूसडे होगी। और यहां पे देखिए आपको करना क्या, Unacademy ऐप पे जाके आपको सब्सक्रिप्शन डिसाइड करना है, ड्यूरेशन डिसाइड करनी है एंड then आपको कोड लगा देना है अंकित ESE। और इस संडे कॉम्बैट भी हो रहा है, यानी कल कॉम्बैट हो रहा है 11 बजे, तो आप कॉम्बैट दे सकते हो टू विन एक्साइटिंग स्कॉलरशिप। जैसे रैंक 1 को 90% तक स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो बेटा यहां पे आप अपना हुनर टेस्ट कर सकते हो, अपनी तैयारी टेस्ट कर सकते हो और ऑल इंडिया लेवल पे कंपीट करने का मौका मिलता है। और देखो 24 वाले बच्चों के लिए हमने ट्वेंटी, अ, सिक्सटीन मंथ सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं, 15 मंथ का सब्सक्रिप्शन है। और यहां पे आप अगर खरीदते हो तो अंकित ESE कोड लगा सकते हो, और दिवाली से पहले खरीदते हो तो जो कोड मैंने बताया वो लगा सकते हो, जिससे कि आप लोग को 25% ऑफ मिलेगा। ठीक है, बात क्लियर है? तो ये आपका 15 मंथ्स का अक्टूबर अक्टूबर में आपको इस पे 1 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है। और यहां पे देखिए हमने इलेक्ट्रिकल में टॉप 10 में 6 रैंकर्स निकाले हैं, आप भी इनमें से एक हो सकते हो if you use the code Ankit ESE। ठीक है, और देखो आप लोग Unacademy सब्सक्रिप्शन में अगर फाइनेंशियल इशू आ रहा है तो ईएमआई पे ले सकते हो, जहां कोई इंटरेस्ट नहीं पड़ेगा, ईएमआई 2 घंटे में अप्रूव हो जाएगी। मिनिमम पेपर वर्क है आधार कार्ड, पैन कार्ड, अपनी फैमिली में किसी ऐसे मेंबर का दीजिएगा जिनकी सैलरी आती हो, क्योंकि उनको बैंक ईएमआई दे देता है। और यहाँ 23 वाले बच्चों के लिए ब्रह्मास्त्र प्लस बैच आ गया है और 31 से आपका kreatryx टीम का रैंक इंप्रूवमेंट बैच आ रहा है, जिसके बारे में हमने कल बताया। तो 23 वाले बच्चे भी 4 मंथ के सब्सक्रिप्शन में आ सकते हैं, हमारे साथ पूरा सिलेबस रिवाइज कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, ताकि अपने मार्क्स में एटलीस्ट 15 से 20 नंबर आप ऐड कर पाओ और एक अच्छी रैंक आप क्रैक कर पाओ। और 24 वालों के लिए गुरुकुल बैच स्टार्ट हो गया, जिसमें एनालॉग ले रहे हैं ढांडे सर, गुरुपाल सर ले रहे हैं आपका maths for both electrical and EC। और ये जैसा मैंने बताया 4 मंथ का सब्सक्रिप्शन हमने लॉन्च किया है, तो जो भी बच्चे GATE ESE 23 में देना चाहते हैं वो हमारे साथ 4 मंथ के सब्सक्रिप्शन में आ सकते हैं। कोड आप जानते हो अंकित ESE। तो जो मैंने आपको नया कोड बताया बेटा वो सिर्फ 24 तक वैलिड है और 1 ईयर या उससे ज्यादा के सब्सक्रिप्शन के लिए वैलिड है। 4 मंथ वाला लेते हो तो अंकित ESE ही लगाना पड़ेगा।
और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल जहां पे आपको सभी वीडियोस का इंफॉर्मेशन मिलता है ताकि आपका कोई भी क्लास मिस ना हो। और इस सेशन का पीडीएफ कहां मिलेगा? Unacademy ऐप पे। ऐप पे जाना, होम पेज पे नीचे कम्युनिटी आएगा, डिस्कवर में जाना, डिस्कवर में मैं आपको मिल जाऊंगा जहां मेरे सारे पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे। So thank you everyone, thanks a lot बच्चों। अब कल मिलेंगे साढ़े ग्यारह बजे, आगे op-amp को कंटिन्यू करेंगे और नेक्स्ट वीक तक मैं आपका majority of GATE syllabus wind up करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं कल साढ़े ग्यारह बजे। Let's crack it.